हाय फ्रेंड्स, सब लोग कैसे हो? और सबके शहरों के मौसम के क्या मिजाज हैं? अचानक से तेज़ गर्मी शुरू हो गई है। मैं अभी दो दिनों के लिए मुंबई गई हुई थी, मेरी फ्रेंड का गृह प्रवेश था, मैंने आपको वीडियो भी दिखाया है। बहुत ही प्यारा सा घर बना है और बहुत पुराना रिश्ता है हमारा, बहुत पुराना साल, मतलब चौबीस साल से कह लो फ्रेंडशिप हुई हमारी। तो घर एक ऐसी चीज़ है कि एक बार बनता है, दो बार बनता है, मतलब जब भी बने वो अनमोल ही रहता है। तो कुछ खास लोग हैं जो हमारे उस खुशी में शामिल हों, तो हर कोई चाहता है, तो उन्होंने हमें इनवाइट किया। तो गई मैं दो दिनों के लिए। दो दिन में जाना और आना हुआ और आज है हालत ख़राब। मतलब कहीं दो दिन के लिए भी घर से बाहर निकलो, जाने से पहले सब समेटो, आओ फिर शुरू हो जाओ। आज सुबह आई थी मैं, तब से सुबह से लगी पड़ी सब पूरा घर का पहले, फिर रूटीन वाले काम, नाश्ता खाना, और फिर अब रात के खाने में क्या बनाया जाए। और मौसम का जो चेंज है ये तो कुछ अलग ही है, मतलब हर व्यक्ति बीमार है, किसी को सर्दी खांसी बुखार कुछ भी है, किसी ना किसी रूप में तकलीफ़ दे रहता है जो मौसम चेंज होता है बदलते मौसम में। तो मेरे साथ भी वही है। तो कुछ खट्टा खट्टा सा, कुछ टेस्टी सा, कुछ अपनी पसंद का ही खाने का दिल कर रहा है, तो मैं बना रही हूँ अपनी फेवरेट। <laughs> और इससे पहले मैं बना रही हूँ घर में boondi, होममेड boondi. काफ़ी टाइम पहले बनाया था मैंने, फिर बीच में नहीं बनाया, बहुत दिनों से सोच रही थी, तो फिर सोच रही हूँ फाइनली आज बनाती हूँ boondi और फिर बनाती हूँ रात का खाना। शुरू करते हैं आज का ब्लॉग।
boondi तो मार्केट में भी मिलती हैं, लेकिन आप घर पर भी एक कप बेसन से ढेर सारी boondi बना सकते हैं। सबसे अच्छी बात होती है, हम फ्राई कर रहे हैं तो हम कैसा तेल इस्तेमाल कर रहे हैं, वो लंबे समय तक चलती हैं, किसी तरह की कोई स्मेल भी नहीं होती। मैंने यहाँ पर एक कप बेसन लिया है, चुटकी भर उसमें हल्दी डाली है, ज़्यादा हल्दी नहीं डालना है क्योंकि बेसन का ही एक बहुत अच्छा सा कलर आता है, लेकिन हल्का सा येलो करने के लिए आप हल्दी, मैंने हल्दी डाली, आप फूड कलर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और पानी डालते हुए बैटर कुछ इस तरीके से बनाना है कि पीछे चम्मच में जैसे दिखाई दे रहा है। अभी यहाँ पर मैंने बेसन रख दिया है साइड में और छोटे कुकर में लिया है एक कप चावल धो करके, चावल भी साफ़ करके रख दूँगी ना साइड में, तो कढ़ी के साथ चावल तो बनने ही हैं, तो धुले हुए रखे रहेंगे। फिर फट से एक सीटी बजती है तो चावल रेडी हो जाता है। इसमें मैंने चुटकी भर नमक डाला है, एक चम्मच घी डाला है और एक कप चावल में डेढ़ कप के करीब पानी डाल करके बंद करके रख दिया।
ये है the Indus valley की कास्ट आयरन स्मूथ कढ़ाई।
ये इंडक्शन में भी यूज़ होती है और गैस में भी यूज़ होती है। और इसे यूज़ करने के बाद खाना बिल्कुल भी काला नहीं होता है, बिल्कुल टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं होता है। हेल्दी कुकिंग कुकिंग के लिए सभी लोग Cast Iron cookware ही यूज़ करते हैं। और इसी के साथ ही ये है Tadka Pan और ये है चपाती तवा। तो ये भी Cast Iron का ही है, Super Smooth. और ये तवा और कढ़ाई जिसमें आज मैं डिनर तैयार करने वाली हूँ। और ये तवा भी गैस में यूज़ होता है और इंडक्शन में भी यूज़ होता है। ऑलमोस्ट जो जितने भी इंडक्शन टॉप होते हैं जिनमें आयरन कुकवेयर यूज़ होते हैं, उन सभी में आप इनका यूज़ कर सकते हैं। The Indus valley की वेबसाइट से आप कोई भी प्रोडक्ट परचेज़ करते हैं तो यदि आप मेरा कोड ABHILASHAGUPTA यूज़ करते हैं तो आपको मिलता है 12% का एक्स्ट्रा DISCOUNT. लेकिन याद रखिएगा, ये DISCOUNT आपको सिर्फ इनकी वेबसाइट पर ही एप्लीकेबल होता है।
और अब बनाते हैं boondi. बेसन को पाँच दस मिनट के लिए रेस्ट के रखने से पूरा उसका जो रवा होता है वो अच्छे से फूल जाता है। और boondi बनाने के लिए मैं इस छन्नी का इस्तेमाल कर रही हूँ। कढ़ाई पे तेल डाल करके अच्छे से गर्म हो जाए और गर्म तेल के बाद आंच को धीमी कर लेना है। और फिर चम्मच से मैंने इस तरीके से इस छन्नी में डाला है। किसी भी छन्नी का आप इस्तेमाल कर सकते हैं, होल वाली जिसे हम लोग छानते हैं ना पूरी वगैरह, उससे भी बन जाती है। या फिर आप कोई भी ऐसा खाली प्लास्टिक का डब्बा लें, उसमें ऐसे होल कर लें, उससे भी बन जाता है। तो कई सारी ट्रिक्स होती हैं boondi बनाने के लिए। बस मैंने चम्मच से डाला और वो धीरे धीरे ही ड्रॉप होने लगता है। ये देखो बेसन तो गोल गोल छोटी छोटी सी बूंदियाँ तैयार हो रही हैं। जैसे ही वो ऑयल में ड्रॉप होती हैं वो बहुत जल्दी से फ्राई हो जाती हैं। फिर जब आपको लगे ना एक दो मिनट बाद, बस फिर हिला दो, वो गोल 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 ऊपर नज़र आ जाती है, ऊपर तैरने लग जाती है ना। फिर आप उन्हें हिला करके कुछ मिनट ऐसे फ्राई कर लें और फिर छन्नी में निकाल लें। छन्नी को मैं, मैं ही सारी मैं निकाल करके एक प्लेट में रखती जा रही हूँ छन्नी को, ताकि जो अगर एक्स्ट्रा ऑयल है वो पूरा नीचे से ड्रेन हो जाए। तो वो, छन्नी जो बड़ी जाली वाली होती है ना, उसमें हमेशा निकाल के रखना, तो एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाता है। और इस तरीके से छोटे छोटे बैचेस में मैंने चार से पाँच बार ड्रॉप की है boondi. और जब हम एक दो बार boondi बना लेते हैं किसी भी छन्नी का इस्तेमाल करके, तो नीचे से जो चिपक जाता है ना, तो छन्नी को भी क्लीन कर लेना चाहिए। हर बार अगर आप क्लीन कर लेंगे तो अच्छा रहेगा, वो पूरी फिर एक जैसी गिरती हैं बूंदियाँ। अब सारी boondi मैं इस छन्नी में रखती जा रही थी साइड में ही एक प्लेट में, और उसके बाद अब लास्ट में मैंने पूरी छन्नी की boondi डाल दी है इस बोल में, ताकि वो अच्छे से प्रॉपर ठंडी हो जाए। तो इसे फैला के रख देंगे। तो इसको ठंडे होने के बाद ही आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर के रख सकते हैं ना। कितना बढ़िया आइडिया। अगर आप नमकीन मसाले वाली boondi बनाना चाहते हैं तो दो तीन कलर की boondi भी बना सकते हैं।
और जैसे आप चुकंदर डाल दो थोड़े से बैटर में तो उसका रेड कलर आएगा, ऑरेंज सा। आप पालक प्यूरी डाल सकते हैं तो ग्रीन कलर का आएगा। ऐसे दो तीन कलर की और फिर उसके ऊपर मसाले डाल दो तो मसाले वाले boondi भी घर पे रेडी कर सकते हैं। मिक्सचर नमकीन में भी हम ये boondi का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अभी यहाँ पर मैंने गरम तेल पे ही डाला है ये चने दाल का मसाला वाला पापड़, क्योंकि kadhichawal खाओ तो पापड़ सबसे पहले याद आते हैं। तो ये पापड़ मैंने पहले ही फ्राई कर लिया है क्योंकि गरम तेल में तुरंत फ्राई हो जाते हैं। अब मैंने एक बोल में लिया है हाफ़ कप बेसन, हाफ़ कप डाली है दही और इसमें डाला है हाफ़ कप पानी। तो इसको अच्छे से सबको मिक्स करके गाढ़ा सा बैटर बना लेंगे और पानी और भी लगेगा तो थोड़ा थोड़ा करके मैंने और भी मिक्स कर लिया है। मतलब पानी तो हमें ज़्यादा ही डालना है, चार पाँच कप डाल सकते हैं कढ़ी में पानी, बहुत पानी लगता है कढ़ी में, फिर वो धीरे धीरे अच्छे से पकती है। अब मैंने कुछ खड़े मसाले जैसे जीरा, राई, मेथी, हींग और यहाँ पर सूखी मिर्ची भी काट करके निकाल ली है एक प्लेट में, क्योंकि तड़के की सारी चीज़ें एक साथ रहती हैं तो फिर तड़का डालने में ईजी हो जाता है। अब यहाँ पर थोड़े से करी पत्ता के भी पत्ते ले लिए हैं, तो तड़के की भी तैयारी हो गई है। ज़्यादा ज़्यादा तेल था कढ़ाई का वो मैंने सारा निकाल लिया है, सिर्फ दो चम्मच रहने दिया है कढ़ाई में और उसी गरम तेल में मैंने डाले हैं तड़का और इसी के साथ सूखे मसाले, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और मिर्ची पाउडर आधा आधा चम्मच। अब ये जो बेसन और दही घोल के रखा था वो डाला है, प्लस पानी भी डाला है। तीन से चार गिलास पानी मैंने एक्स्ट्रा अभी फिर से डाला है, जिससे पूरा जो है ना घोल वो अच्छे से पहले देख ले, चेक कर लें कि हाँ हमें इतना तो गाढ़ा चाहिए ही है, क्योंकि पकते पकते फिर कढ़ी और गाढ़ी हो जाती है। नमक स्वाद के अनुसार डाल करके मिक्स कर लिया, कढ़ी को आराम से पकने देंगे। तो यहाँ से मैं बेसन का जो जार है वो हटा ले रही हूँ और मसाले वाली ये जो वुडन मसाला दानी है, किसी ने मुझे इसका लिंक मांगा था, वो काफ़ी टाइम पहले ली है, आप चेक कर सकते हो, ऑनलाइन अवेलेबल रहती है, अमेज़ोन से ली थी शायद। अभी ये मैंने जब ड्राई हो, boondi जो है ठंडी हो चुकी हैं तो किसी भी एयर टाइट कंटेनर में डालें, ड्राई कंटेनर में। और मैंने अभी boondi निकाल ली है कटोरी जो मुझे यूज़ करनी है, बाकी की मैंने भर के साइड में रख ली है। तो फ्रेश boondi आप बना सकते हैं। सबसे ज़्यादा ज़रूरी तो boondi का रायते में यूज़ होगा। <laughs> रायता तो बनना ही है गर्मियों में, तो boondi ज़्यादा यूज़ होती है गर्मी के टाइम पे हमारे घर। रायता बनना है, कुछ नहीं है, मट्ठा बना लो, छाछ छौंक दी, थोड़ा सा boondi डाल दो तो पीने में अच्छी लगती है। तो कैसे भी करके अब यहाँ पर मैंने तड़के पैन में घी गरम करने रखा है, उसमें डाली है लाल मिर्ची पाउडर, चुटकी भर हींग भी डाली है और एक चम्मच कसूरी मेथी रगड़ के डाली है। और ये तड़का रेडी हो चुका है। कढ़ी हमारी पक चुकी है। तो सबसे पहले मैंने डाली है इसमें एक कप boondi. Boondi के ऊपर डालेंगे कटा हुआ धनिया पत्ता और इसके बाद हम डालेंगे ये तड़का। ये तड़का नॉर्मल आयरन है, ये कास्ट आयरन नहीं है, क्योंकि मैंने अभी इसको जब वॉश करके पोंछा तो इसमें काला काला लग रहा था कपड़े पे। तो ये कास्ट आयरन का नहीं है Tadka Pan, ये नॉर्मल आयरन का है। और बस तड़का रेडी हो चुका है, उसको मैंने कढ़ी के ऊपर डाल करके मिक्स कर लिया है। तो ये हमारी boondi ki kadhi रेडी हो गई है। कढ़ी हमारे घर में सभी की फेवरेट है, बच्चों की हो या मेरी। और ये बहुत जल्दी भी बनती है, जब कुछ नहीं सूझता गर्मियों में कि क्या बनाएं, दही पड़ी हुई है, अच्छा जैसे ताज़ी दही तो सब खाते हैं, फिर थोड़ी थोड़ी सी दही जो पतली वाली बच जाती है, या एक दो दिन जो रह गई जिसमें स्मेल आ गई गर्मी के दिनों में, अब कढ़ी दही फ्रेश ही चाहिए सबको, तो उस दही का यूज़ करना है तो या तो रायते बनते हैं घर में या फिर कढ़ी बनती है। और boondi ki kadhi बनाना सिंपल और क्विक है, चाहे लंच में बनाओ या डिनर में। इसके साथ चावल तो खैर पसंद होता ही है, फुलके भी मैंने सेके हैं। और आज हरी प्याज की सब्ज़ी बनाई थी लंच टाइम पे, वो सब्ज़ी रखी हुई थी तो फिर इसीलिए सब्ज़ी की ज़रूरत नहीं हुई, मतलब रात पे नहीं बनाई। Kadhichawal रोटी और ये हमारा मिर्ची अदरक का अचार है और हरे प्याज की सब्ज़ी है और साथ में है पापड़। और यही है आज का dinner. बस शुभम को आवाज़ दिया कि शुभम आओ, पहले तो बोल रहा था थोड़ी देर से खाऊंगा, मैंने कहा देखो थोड़ी देर से खाओगे कढ़ी ठंडी हो जाएगी, फिर तुम्हें उतना मज़ा नहीं आएगा। फिर आया कहता अच्छा ठीक है मम्मी खा लेते हैं। और बस आज का व्लॉग यहीं फिनिश करते हैं, कल फिर मिलेंगे। Thanks for watching, bye bye, take care.